नमस्कार दोस्तों, एम टी एस 2022 का एग्ज़ाम हो चुका है, उसका Result आना बाकी है। ठीक है, तो एक छोटा सा नोटिफिकेशन जारी किया है एसएससी ने। चलिए दो या तीन मिनट के अंदर इसको समझते हैं और फिर अपना जो भी आप कर रहे हैं पढ़ाई करते रहिएगा। चलिए, तो एमटीएस का एक कॉरिजेंडम रिलीज़ हुआ है, तो कॉरिजेंडम में कुछ चेंजेस किए गए हैं। ठीक है, तो चेंजेस कुछ बड़े बदलाव किए गए हैं और Result का क्या है वो भी हम देख लेंगे। ठीक है, चलिए, तो ये रहा हमारा नोटिफिकेशन। तो नोटिफिकेशन में क्या दे रखा है, ये कॉरिजेंडम है, यानी कि कुछ चीज़ें करेक्ट की गई हैं, पहले जो थी उससे कुछ चेंजेस हुए हैं। ठीक है, तो ये बता रहे हैं कि 18/1/2023 को नोटिफिकेशन जो जारी किया गया था एमटीएस एग्जाम 2022 का, MTS non technical and हवलदार वाला है ना, जिसमें सीबीआईसी एंड सीबीएन वाली भी पोस्ट्स हैं, पोस्ट्स हैं। चलिए, तो पैरा 6.1.1 एंड 6.1.2 जो नोटिस हुआ है ना हमारे एग्जाम का 2022 वाले का, तो उसके नोटिस के ये जो पैरा हैं उनमें कुछ चेंज किए गए हैं। चलिए ठीक, तो ये क्या है, तो पहले इन्होंने बताया 18 से 25 तक की एज होनी चाहिए, किसके लिए, एमटीएस के लिए। एमटीएस वाली जो जितनी भी पोस्ट्स हैं तो उसमें 18 से 25 तक की एज वाले ही सेलेक्ट होंगे। ठीक है, उसमें अगर और डिफाइन करें कहाँ तक, तो 2/1/1998 से पहले आपकी डेट ऑफ बर्थ ना हो, ठीक है, और 1 जनवरी 2005 के बाद ना हो, एमटीएस के लिए, ओनली एमटीएस के लिए। ठीक है, और वहीं 6.1.2 जो हमारा ऑफिशियल नोटिफिकेशन था उसमें क्या चेंजेस किए गए हैं, 18 से 27 साल तक के लोग जो हैं वो कहाँ कहाँ तक, यानी कि वो कौन कौन सी पोस्ट में सेलेक्टेड होंगे। तो हवलदार की पोस्ट सीबीआईसी में और सीबीएन जो कि डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के अंडर आता है, नारकोटिक्स वाला, plus central board of indirect taxes, उसमें जो हवलदार की जो पोस्ट है ना उनके लिए 18 से 27 साल, प्लस कुछ पोस्ट जो हैं एमटीएस की, अलग-अलग डिपार्टमेंट्स में जो एमटीएस की जो पोस्ट है ना उनके लिए 18 से 27 साल की एज, और नॉर्मली जो जो ज़्यादातर जो हैं एमटीएस की पोस्ट उनके लिए 18 से 25। ठीक, ये दूसरा चेंज किया गया है पैरा 19 में, नोटिफि-, जो नोटिफिकेशन ऑफिशियल है उसके पैरा 19 में क्या है, चेंजेस क्या किए गए हैं। ठीक है, हाँ, तो in case where more than no more than one candidate secures the equal aggregate marks in session 2, यानी कि सेशन 2 में मान लीजिए दो व्यक्ति हैं और वो सेम नंबर लाते हैं, the tie, अब ये टाई केस, इसको हम टाई केस बोलेंगे, दोनों के सेम नंबर हैं, अब सिलेक्शन किसका लें, किसको शॉर्टलिस्ट किया जाए, तो ये टाई केस है, उसको कैसे रिजॉल्व करेंगे, तो ये, ये मेथड अपनाएंगे, फॉलोइंग मेथड्स, यानी कि ये मेथड अपनाएंगे ये, है ना, वन आफ्टर अनदर, यानी कि एक के बाद एक, अगर ये सक्सेसफुल नहीं रहा तो ये वाला, अगर ये नहीं रहा तो ये वाला, ऐसे करके। ठीक है, तो चलिए इनको समझते हैं। ठीक, तो पहला है, यानी कि, आ, दो कैंडिडेट लेते हैं, एक ए और एक बी।
तो एक कैंडिडेट ने 110 नंबर प्राप्त करे, दूसरे ने भी 110 नंबर प्राप्त करे, लेकिन जीएस में और इंग्लिश में सेशन टू तो हमारा वही है ना, जीएस और इंग्लिश। हाँ, तो इसने क्या किया, इसने 20 क्वेश्चन किए, इसने 16 क्वेश्चन किए, ठीक। और इसने क्या किया जीएस में, इसने 22 क्वेश्चन किए और 16 क्वेश्चन किए। इंग्लिश में दोनों के सेम है, लेकिन कैंडिडेट बी ने जीएस में ज़्यादा किए, तो यानी कि marks in general awareness of session two, general awareness के इसके मार्क्स ज़्यादा हैं, यानी कि इसने ज़्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं, तो सिलेक्शन इसका होगा, बी का सिलेक्शन होगा, ठीक है। अगर मान लीजिए यही केस रहता, यही केस रहता कि बीस सोलह इसने किए हैं और बीस सोलह ही इसने किए हैं, ये केस नंबर वन है, इसको कैसे सॉल्व करेंगे। अब केस नंबर टू क्या है, यानी कि ए ने भी बीस सोलह किए हैं, बी ने भी बीस सोलह किए हैं, है ना, दोनों में, ठीक, दोनों ने जीएस के सेम किए हैं, इंग्लिश के सेम किए हैं। तो अब किसके देखे जाएंगे, मैथ प्लस रीजनिंग के, मैथ प्लस रीजनिंग के मार्क्स देखे जाएंगे, ठीक है। मैथ प्लस रीजनिंग में क्या देखा जाएगा, अब मैं इधर इसको इधर समझाता हूँ, ठीक है। मैथ और रीजनिंग, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, पहले हमारे नोटिफिकेशन में दे रखा था टोटल मार्क्स, अब ये नॉर्मलाइज्ड शब्द जोड़ दिया गया है, बस ये अंतर हुआ है। तो नॉर्मलाइज्ड शब्द जोड़ दिया गया है, अब जो रॉ मार्क्स नहीं, टोटल नॉर्मलाइज्ड मार्क्स, जो नॉर्मलाइज होके मार्क्स आएंगे उसके बेसिस पे सेलेक्ट करेंगे। कब, जब जीएस के भी मार्क्स बराबर बैठे हैं तब, ठीक है। तो अगर कैंडिडेट ए और बी में से जिसके सेशन वन में क्लियर होंगे, सेशन वन में ज़्यादा मार्क्स होंगे उसको सेलेक्ट कर लिया जाएगा, ठीक है। अगर ए के ज़्यादा हुए तो ए को सेलेक्ट कर लिया जाएगा। अगर ये भी सेम रहता है, ये भी इक्वल रहता है, तब कौन सा, तो case number third, one after another पहले ही बताया गया है कि एक के बाद एक, अगर ये नहीं हुआ तो ये, तो फिर लास्ट में डीओबी यानी कि जो एज में बड़ा होगा तो उसको सेलेक्ट कर लिया जाएगा। अगर मान लीजिए वर्स्ट केस सिनेरियो लो तो यहाँ भी सेम सेम चीज़ें हो, हो जाएं, मान लीजिए दोनों की डेट ऑफ बर्थ सेम है, तो फिर लास्ट वाला यानी कि अल्फ़ाबेटिकली जो जिसका नाम पहले आ जाएगा, यानी कि अरुण है और एक है अनुज है, तो ए आर और ए एन, तो पहले कौन आएगा, ए एन वाला आएगा, तो अनुज को सेलेक्ट कर लिया जाएगा। लेकिन चीज़ें यहाँ तक ही सॉर्ट आउट हो जाती हैं, ठीक है। बस ये चेंजेस किए गए थे, ठीक। अब मैं दिखा देता हूँ पहले क्या था बाद में क्या था, है ना, क्योंकि ये बातें मैंने हवा में नहीं की हैं, जो है वो आपके सामने है। जो पहले हमारा था सिक्स पॉइंट वन का ये जो दो पॉइंट थे, अठारह से पच्चीस साल की जो पहले क्या क्या किया था, अब बोल दिया कि एम टी एस की जितनी भी हैं ज़्यादातर वो अठारह से पच्चीस साल, लेकिन पहले क्या था एम टी एस वालों के लिए अठारह से पच्चीस प्लस हवलदार, हवलदार के लिए भी अठारह से पच्चीस साल की एज कर दी गई थी, लेकिन अब केवल एम टी एस के लिए अठारह से पच्चीस और हवलदार की जितनी भी पोस्ट है उसके लिए अठारह से सत्ताईस। ये एविडेंस हो गया। दूसरा टाई केसेस में मैंने बताया टोटल मार्क्स था वहाँ पे सेशन वन में, लेकिन अब क्या कर दिया यहाँ पे नॉर्मलाइज्ड, नॉर्मलाइज्ड मार्क्स, ठीक है, नॉर्मलाइज्ड मार्क्स लिख दिया है, बस ये चेंज हुआ है। अब देख लिए, अब चेंजेस आफ्टर नोटिफिकेशन, अभी जो चेंज हुए हैं तो वो क्या हुआ, अठारह से पच्चीस एम टी एस के लिए, बाकी टाई केसेस में नॉर्मलाइज मार्क्स, ये मैंने आपको समझा दिया, बस इतनी इन्फॉर्मेशन थी। चलिए पढ़ते रहिए, अपना ख्याल रखिए, धन्यवाद।